यवतमाल जिले में बीते पंद्रह दिनों से लगातार जारी मूसलाधार बारिश की वजह से बड़े पैमाने पर किसानों की फसल का नुकसान हुआ है। इस आसमानी संकट के मद्देनजर पूर्व राज्य क्रीड़ा मंत्री संजय देशमुख ने किसानों के अधिकारों के लिए बड़ी संख्या में जुटे समर्थकों के साथ शुक्रवार को तहसील कार्यालय पहुंचकर किसानों के प्रति और असंवेदनशील सरकार और मंत्रियों का विरोध किया। इस मौके पर संजय देशमुख सहित कृषि उपज बाजार समिति के सदस्य, पदाधिकारी, खरीदी बिक्री सहकारी संघ सहित जिनिंग प्रोसेसिंग सहकारी संस्था के पदाधिकारी, कार्यकर्ता संजय देशमुख, समर्थक और किसान बड़ी संख्या में शामिल थे। इस मौके पर संजय देशमुख की प्रमुख उपस्थिति में स्थानीय तहसील कार्यालय के प्रभारी तहसीलदार को ज्ञापन सौंपा गया, जिसमें किसानों को प्रति हेक्टेयर पचास हजार रुपए की आर्थिक मदद तत्काल रूप से उपलब्ध कराने का फसल बीमा जारी करने के साथ ही दिग्रस दारव्हा नेर निर्वाचन क्षेत्र में गीला अकाल घोषित करने की मांग की गई है। इस बीच उन्होंने वर्तमान विधायक तथा शिवसेना के पूर्व मंत्री संजय राठौड़ द्वारा किसानों के खेतों में जाकर फोटो सेशन का दौर जो चल पड़ा है, उस पर कटाक्ष करते हुए आपत्ति जताई और कहा कि मंत्री रहते हुए फोटो सेशन से ज्यादा सरकार पर किसानों को तत्काल मदद पहुंचाने का दबाव बनाने की ज्यादा जरूरत है।
जे काही मंत्री आहेत, माजी मंत्री आहेत, त्यांनी फक्त शेतकऱ्याच्या बांधावर जाऊन त्या ठिकाणी फोटो काढण्याचा कार्यक्रम या ठिकाणी केलेला आहे. असे फोटो काढण्याचे कार्यक्रम मोठे प्रमाणावर झालेला आहे. ज्या लोकांनी तुम्हाला निवडून दिलेला आहे, शासन दरबारी तुमची सत्ता असताना जर शेतकऱ्यांना विमा आणि या ठिकाणी नुकसान भरपाई मिळत नसेल तर याच्यापेक्षा दुसरी दुर्दैवाची.
इस मौके पर पूर्व राज्य क्रीड़ा मंत्री संजय देशमुख ने न सिर्फ उपरोक्त मांगे उठाई है, बल्कि उन्होंने मांगी पूरी न होने पर सड़क पर उतरकर सरकार के खिलाफ आंदोलन करने की चेतावनी भी दी है। बीसीएन न्यूज के लिए अधिकृत से जुबेर खान की रिपोर्ट।